हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। सो गाइज, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप लोग CUET master के लिए तैयारी कर रहे हो, यानी कि एमए के कोर्स के लिए आप लोग तैयारी कर रहे हो, तो आपका जो सिलेबस है, जो कि नया सिलेबस है, एनटीए ने यहाँ पे रिलीज करना स्टार्ट कर दिया है। तो आज का ये जो वीडियो है इसमें हम लोग यही देखने वाले हैं कि आप लोग सिलेबस को किस प्रकार से डाउनलोड कर सकते हो एंड किस किस कोर्स का सिलेबस यहाँ पे अवेलेबल करा दिया गया है एनटीए के द्वारा। गाइज मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो आपको दो पार्ट में मिलेगा। वो इसलिए मिलेगा क्योंकि अभी सभी कोर्सेज का जो सिलेबस है वो नहीं आया है, तो जब उनका भी सिलेबस आ जाएगा तो आपको वीडियो बना के हम लोग इन्फॉर्म कर देंगे। फिलहाल किस किस कोर्स का एनटीए ने सिलेबस अपडेट करा है 2022 वाले एग्जाम के लिए, ओके, तो हम लोग देख लेते हैं। गाइज अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को भी लाइक करिए, ताकि इसी प्रकार की जो वीडियोज़ है, जो इन्फॉर्मेशन है वो आप तक पहुंचती रहे हमारे वीडियोज़ के माध्यम से। ओके, तो अब देखिए, आपको सिलेबस डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले एनटीए का जो वेबसाइट है, जो कि मैंने आपको बताया था, जहां से आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। अगर अभी तक आपने एप्लीकेशन फॉर्म नहीं फिल किया तो जाके फिल करिए। अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो मैंने उस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, डिटेल वीडियो बना रखा है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक मिल जाएगा। आप लोग उसको अच्छे से देख के उसके बाद आप अपना फॉर्म यहाँ पे फिल कर सकते हो। देखिए गाइज, अब बात करते हैं आपके सिलेबस के बारे में कि आप सिलेबस आपको मिलेगा कहाँ से। जब आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे C U E T dot N T A dot N I C dot in पे जब विजिट करेंगे तो यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन वाला, यहाँ पे आपको जो सेक्शन देखने को मिल रहा है उस पर आपको दो बार यहाँ पे क्या करना है, क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे आपने क्लिक करा तो ऊपर आपको इन्फॉर्मेशन बुलेटिन मिल जाएगा और उसके नीचे आपको सिलेबस मिल जाएगा। सो सिंपली आपको करना क्या है, सिलेबस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आपने क्लिक करा तो यहाँ पे वो सारे कोर्स जिनका यहाँ पे सिलेबस एनटीए ने अपडेट कर दिया है 2022 के हिसाब से आप लोग यहां पर देख सकते हो। डायरेक्ट क्लिक करके आप पीडीएफ फाइल को क्या कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। गाइज यहां पे मैं आपको बता दूं कि कोड नंबर 46 का इन लोगों ने सिलेबस अपडेट कर दिया है, ठीक है। कोड नंबर 18 18 का जो यहाँ पे सिलेबस है उसको अपडेट कर दिया है। आप लोग देख लीजिएगा आपका आ, कौन सा कोर्स इसमें, I mean कौन कौन से कोर्स इसके अंदर इंक्लूड है वो आप प्रोस्पेक्टस से देख सकते हो। जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है उससे आप लोग चेक कर सकते हो। आगे बात करूं 77 का जो सिलेबस है वो रिलीज कर दिया है, 48 का कर दिया, 10 का कर दिया और 26 का कर दिया। तो अभी अगर हम लोग देखें इस सिलेबस को, ठीक है, तो काफ़ी कम कोर्सेज का, लगभग 6 कोर्स का अभी सिलेबस इन्होंने नए तरीके से रिलीज करा है। ओके, तो अब जो बाकी के कोर्सेस है क्या उनका सिलेबस एनटीए रिलीज करेगा या नहीं करेगा? मैं आपको बता दूं एनटीए का जो काम है एक्चुअली काफ़ी स्लो होता है और यहाँ पे धीरे धीरे करके ये लोग क्या करेंगे, कोर्स I mean जो सिलेबस है उसको अपडेट करेंगे। तो जैसे ही यहाँ पे सभी कोर्सेज का सिलेबस अपडेट हो जाएगा तो आपको सेकंड वीडियो मिल जाएगा, यानी इसी वीडियो का सेकंड पार्ट आपको मिल जाएगा, उसमें मैं आपको और डिटेल से बता दूंगा। और बाकी आप लोग जो है वेबसाइट पे विजिट करके यहाँ पे चेक कर सकते हो जो बाकी के कोर्सेज है, यानी कि वो कोर्स जो कि पहले से इंक्लूड थे तो उनका जो सिलेबस है उसमें आपको कुछ खास चेंज देखने को नहीं मिलेगा। लाइक अगर मैं बात करूँ Political science की या फिर मैं बात करूँ सोशोलॉजी की, ठीक है, तो वहाँ पे हो सकता है कि एक आध थिंकर जो है कम कर दे या फिर बढ़ा दे, ठीक है। ऐसे ही अगर आप लोग ज्योग्राफी का देखेंगे तो हो सकता है कि एक आध पार्ट को कम कर दे या फिर बढ़ा दे, ठीक है, यही रहेगा। बाकी उसमें कोई ज़्यादा चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा। सो आप लोग जिस तरीके से तैयारी कर रहे हो उसी तरीके से अपनी तैयारी कर रही है करिए यहाँ पे, ओके। एंड वो स्टूडेंट जो कि कोड नंबर 42 यानी कि MA political science, PISM या फिर आईराम के लिए तैयारी कर रहे हैं, पबेड के लिए तैयारी कर रहे हैं, वो लोग हमारी ऑनलाइन क्लास से जो है जुड़ सकते हैं। 5 जून से हमारी ऑनलाइन क्लास यहाँ पे स्टार्ट हो रही है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी डिटेल दिया गया है, बाकी हमारे कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं, आप हमें WhatsApp पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो, आपको कोर्स का डिटेल मिल जाएगा गाइज, ओके। सो आज के इस वीडियो में गाइज इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।